हेलो my dear friends, अब हम करेंगे जी Depreciation चैप्टर, जो कि आज ये सेकंड लेक्चर है। फर्स्ट लेक्चर में हमने Depreciation चैप्टर का INTRODUCTION PART कवर किया था, ठीक है, कवर अप किया था। उसमें हमने डिस्कस किए थे टू मेथड्स। फर्स्ट है जी आपकी बुक्स में, सिलेबस में कह लीजिए ना, ओरिजिनल कॉस्ट मेथड, और सेकंड मेथड है रिटन डाउन वैल्यू मेथड, ठीक है। यहाँ पर देखिए फर्स्ट मेथड INTRODUCTION PART हमने डिस्कस कर लिया था, ठीक है, जो आपके लिए नेसेसरी है रीड करना वो हमने डिस्कस कर लिया था। Very easy, very interesting and very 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 important chapter Depreciation chapter. आज हम इसका प्रैक्टिकल क्वेश्चन फर्स्ट करने जा रहे हैं स्टार्ट। आप एक बच्चे बात का ध्यान रखना, हम क्वेश्चंस करेंगे प्रैक्टिकल्स, हम प्रैक्टिकल क्वेश्चंस पूरा कंप्लीट करवाने की कोशिश करेंगे आपके पूरे के पूरे, ठीक है। पर जैसे जैसे हम फर्स्ट प्रैक्टिकल क्वेश्चन करेंगे, आपने साथ के साथ फर्स्ट इलस्ट्रेशन कर लेनी है, क्योंकि डी के goel की बुक्स में जो भी जितने भी क्वेश्चंस हैं, प्रैक्टिकल क्वेश्चंस जो भी हैं, वो बिल्कुल इसी बेस्ड पे हैं कि आप इलस्ट्रेशन करोगे तो प्रैक्टिकल क्वेश्चंस कर पाओगे, प्रैक्टिकल क्वेश्चंस करोगे तो इलस्ट्रेशंस कर पाओगे, मतलब सिमिलर है ऑलमोस्ट, ठीक है। ऐसे हम ये आज अपना फर्स्ट क्वेश्चन करते हैं जी। देखिए ध्यान से, वेरी इजी सा है। ऑन फर्स्ट ऑफ अप्रैल, मैं आपको लास्ट पेज से भी दिखा देती हूँ बच्चे एक बारी कहाँ पर है इसके साथ का क्वेश्चन, ठीक है। आपने क्योंकि वहाँ पर देखिए बेसिकली क्या है, प्रॉपर परफॉर्मा भी दिया हुआ है और आपकी डबल प्रैक्टिस हो जाएगी सेम क्वेश्चन की। जैसे हम यहाँ पर फर्स्ट करेंगे, यहाँ पर, पर तो मैं सोल्यूशन दूंगी आपको, ठीक है, स-, बताऊंगी कि कैसे हल करना है, और आपकी बुक में ऑलरेडी किया हुआ है यही वाला सेम, ठीक है। यहाँ से आपको और ज़्यादा अच्छे से थॉरोली आप रीड करोगे करोगे प्रैक्टिस हो जाएगी बेसिकली, हमारे कहने का ये मतलब है, ठीक है बच्चे। अ, वही वाला सिमिलर देखना, वही सब कुछ क्वेश्चन है, यही ऐसे ही हम एनुअल Depreciation फाइंड आउट करेंगे, फिर हम Rate of Depreciation find out करेंगे, ठीक है। ये फॉर्मूलाज है एनुअल Depreciation। पहले हमने देखना होता है कि क्या गिवन है क्वेश्चन में, क्या नहीं गिवन। बेसिकली क्यों करा है ऐसा हमने, क्योंकि Rate of Depreciation नहीं गिवन क्वेश्चन में। So this is the reason कि हम ये फॉर्मूलाज पुटअप करके ये, ठीक है, cost of asset, scrap value over estimated life of asset, ये सब कुछ गिवन है, उसके बेस पे हम रेट फाइंड आउट कर लेंगे। जब हमारे पास रेट आ जाएगा Depreciation का, एनुअली रेट मतलब पर एनम का, फिर हम अपना अकाउंट मेंटेन करेंगे। देखिए जी, चलो फिर से आप वापस आ जाते हैं जी यहीं पर। आप C B, C B S E के स्टूडेंट हो, चाहे एच बी एस ई के हो, किसी भी बोर्ड के स्टूडेंट्स हो, यहाँ पर आपको पूरा एकदम से बेस क्लियर हो जाएगा जैसे जैसे आप प्रैक्टिकल क्वेश्चंस करोगे। देखिए स्टेटमेंट रीड कर दिया। On 1st April 2015 a limited company purchased a machine for rupees 1,90,000 and spent rupees 10,000 on its installation. हमने लास्ट लेक्चर में डिस्कस किया था कि जो भी कोई फिक्स एसेट होती है, मशीनरी होती है, जैसे घर में LED, LCD, washing machine, AC, ठीक है, कुछ ऐसी हम फिक्स एसेट लेकर आते हैं, कुछ भी जो लॉन्ग टाइम के लिए यूज़ के लिए लेके आते हैं और उसके ऊपर इन्वेस्टमेंट भी थोड़ी अच्छी खासी होती है, वो तब तक हम वर्किंग कंडीशन में नहीं मानते जब तक उसको प्रॉपर इंस्टॉल नहीं करवाया जाता। Suppose of that washing machine लगा लीजिए, एलईडी लगा लीजिए ना, एलईडी तो हम ले आएंगे पर उसकी वायरिंग है, कौन सा सेटअप बॉक्स लगवाना है, जब तक हम वो नहीं लगवाएंगे, पूरा डिस्प्ले नहीं आने लग जाएगा, तब तक जितना एक्सपेंस होता है मशीन के ऊपर वो भी हम इस कॉस्ट में ऐड करते हैं। अब हम यहाँ पर कहेंगे हमें जो मशीन है 1 अप्रैल 2015 को परचेज करी, वो हमें 2 लाख की पड़ी, हम ये बोलेंगे, ठीक है। और इसकी एंट्री क्या होती है, खुद सोचिए, सिंपल, थोड़ा सा याद कीजिए। अगर जर्नल एंट्रीज आपने चैप्टर किया है, अगर किया है तो भी ठीक है, अगर नहीं भी किया तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। जब हम कोई चीज़ परचेज करते हैं, देखिए मशीन याद रखना, अगर गुड्स दिया होता तो, तो वो हमें, हमने अपनी दुकान के लिए, शॉप के लिए, बिजनेस के लिए गुड्स यानी कि माल परचेज किया है। ये मशीन हमने सेल के लिए नहीं परचेज करी, ठीक है, अपनी वहाँ इंस्टॉलेशन के लिए की है, मतलब सेल परचेज के लिए नहीं की, यानी कि हमारी तरफ से क्या गया है, बैंक टू बैंक, आया क्या है, machine, machine account debit to bank, ठीक है, स्पेंट ये होगा जी। At the date of purchase it was estimated that the scrap value, जब हमने, जैसे हम मान लो फ़ोन परचेज करते हैं, हम कहते हैं ना कि भाई मेरा फ़ोन 2 लाख का है, अच्छा ये एंड ऑफ मतलब इसकी जो स्क्रैप वैल्यू या एंड में मेरे को ना 6 साल यूज़ करने के बाद वही 50,000 मिल सकता है, ऐसी इस पे बोला गया, ठीक है। कहते हैं at the date of purchase it was estimated that the scrap value, dispose of value, ठीक है, कितनी मिल सकती है, 50,000 at the end of sixth year. देखिए तीन बातें हैं जो इसमें आपने ध्यान रखनी है। एक तो ध्यान रखना है कि अकाउंट कौन सा बनाना है, give machine account, machine account बनाना है, Depreciation अकाउंट बनाना है। एक बात ये होगी जी, अ, मशीन अकाउंट बनाना है, Depreciation बनाना है, एक बात, दो बात होगी। और हमें यहाँ पर वैल्यू गिवन है 6 इयर्स की, पर अकाउंट्स उसने कितने, कितने साल के लिए कहा है बनाने के लिए, 4 इयर्स। देखिए in the books of the company for 4 years after providing depreciation. वो वैसे तो उन्होंने 6 इयर्स का सारा कुछ हमें गिवन है, डाटा गिवन है जो मशीन का टू, जो 2 लाख की पड़ी हमें, ठीक है। पर वो कह रहा है कि आप बस सिर्फ मेरे को फोर इयर्स का बनाकर छोड़ देना, ठीक है। फोर इयर्स का बनाना है हमने दोनों अकाउंट, मशीन अकाउंट भी Depreciation अकाउंट की, इस बात का स्पेसिफिकली ध्यान रखना, ठीक है। एक बात होगी, दो होगी, तीन बात ये होगी। फोर्थ बात बे-, बेटा आपने क्या ध्यान रखनी है, आपका क्लोजिंग डे कौन सा है आपकी बिजनेस का। देखिए जो फाइनेंशियल ईयर्स होते हैं, ठीक है, कई जो बिजनेसमैन होते हैं, कई तो फर्स्ट ऑफ जनवरी को अपना फर्स्ट डे मानते हैं बिजनेस का, ठीक है, कई फर्स्ट ऑफ अप्रैल को मानते हैं, चाहे, अ, कैलेंडर ईयर के अकॉर्डिंग मान लीजिए, चाहे फाइनेंशियल ईयर के अकॉर्डिंग मान लीजिए। पर यहाँ पर उन्होंने कहा थी कि thirty first of March every year मेरा क्लोजिंग डे है। इस मैं यहाँ क्यों बता रही हूँ, इट मीन्स जो हम Depreciation चार्ज करेंगे, हमेशा हर साल Depreciation सिर्फ लास्ट दिन चार्ज की जाती है, ठीक है, याद रखना। क्योंकि देखिए मैं बिजनेस तो सिक्स, सिक्स ईयर्स के लिए कंटिन्यू रखूँगा, बिजनेस अपना सिक्स ईयर्स कंटिन्यू रखूँगा, बुक्स मेंटेन मैं फोर इयर्स के लिए करूँगा, पर फोर इयर्स के लिए जो मैं बुक्स मेंटेन करूँगा, फोर के फोर इयर्स में इस मशीनरी के टू लाख के ऊपर Depreciation तो चार्ज करेंगे ना हम। तो हर बार जो Depreciation लॉस अकाउंट में मैंने भेजनी है, Depreciation अकाउंट में भेजनी है, वो मैं थर्टी फ़र्स्ट मार्च को चार्ज करूँगा हर बार। Depreciation एक लॉस है हमारे लिए, ठीक है, याद रखना। और ठीक है जी, बस अब हमें आंसर्स भी गिवन है, ठीक है। देखिए कैसे करेंगे इसको, very easy and very interesting question है। सबसे पहले तो जैसे जैसे आपको आपकी इसमें बुक में दिया हुआ है पीछे, उसी के अकॉर्डिंग देखिए। ये तो हमने स्टेटमेंट लिखी हुई है, ठीक है, आपने इतनी पूरी कंप्लीट स्टेटमेंट की आपको नेसेसिटी नहीं है, आपने जस्ट क्या करना है, ऐसे ही मेंटेन करके यहाँ से जस्ट स्टार्टिंग लाइन लिख देनी है थोड़ी सी, ठीक है। क्योंकि क्या है यहाँ पर जो आपकी बुक्स है ना, अगर आप लास्ट ईयर की बुक उठा लोगे, मे बी क्वेश्चन नंबर फर्स्ट कोई और होए उसमें, तो थोड़ा सा आपने क्या करना है, जब भी किसी क्वेश्चन का सोल्यूशन लिखोगे, यहाँ से जस्ट स्टार्टिंग से थोड़ा सा वर्ड, वर्ड्स लिख देना, लाइन लिख देना एक, फिर डॉट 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 करके छोड़ देना बस, ठीक है। देखिए जी कैसे करेंगे हम इसको। हमें Depreciation नहीं गिवन, आप सभी को पता है, ठीक है। As the rate of depreciation is not given in the question, देखिए आपने नोट्स तो ऐसे ही मेंटेन कर लेना या अच्छे से ऐसे ही फुल फ्लेज्ड आप लर्न कर लेना, सब कुछ एज इट इज़ ही देखना, इससे आपकी जो कंसेप्ट क्लैरिटी है वो अच्छी हो जाएगी, ठीक है। और पेपर में इतना लेंथी लिखने की ज़रूरत नहीं है इतनी डिटेल में, ठीक है, ये सब कुछ बस पेपर में तो जस्ट फॉर्मूला लिखना और पुटअप कर देना।
As the rate of depreciation is not given in the question, हमें पता है Depreciation नहीं दी हुई कहीं पे भी, रेट नहीं गिवन है ना यहाँ Depreciation को, कुछ भी नहीं है। मशीन की टोटल वैल्यू बताई गया टू लाख है, और ये बताया गया कि सिक्स ईयर्स के बाद अगर मैं इसको सेल कर दूंगा इस पुरानी मशीनरी को, पचास हज़ार मेरे को मिलेंगे बस, और कुछ भी नहीं बताया गया। As the rate of depreciation is not given in the question, the amount of annual depreciation will be arrived as under. कैसे कहते हैं हम फाइंड आउट करेंगे अगर Rate of Depreciation की क्वेश्चन में नहीं गिवन तो हम एनुअल Depreciation मतलब पूरे साल की Depreciation कैसे फाइंड आउट करेंगे। क्या फॉर्मूला उसका, ईयरली Depreciation का पूरे साल की फाइंड आउट करने का, कॉस्ट ऑफ एसेट, ठीक है, पूरी कॉस्ट की एसेट कितनी है टू लाख, आपको पता है one ninety plus ten thousand minus scrap value, उसने क्या कहा है छः साल बाद कहते हैं मेरे पचास हज़ार की बिकेगी, ठीक है, वो हो गया। अपॉन में एस्टिमेटेड लाइफ ऑफ एसेट, ये ध्यान रखना, फोर मत लिख देना, फोर तो उसने हमें ये कहा कि तुम ये, ये जो फोर है ना, उन्होंने ये कहा कि तुम फोर, आप मतलब स्टूडेंट्स लोग हम जब हल करेंगे क्वेश्चन को फोर इयर्स के अकाउंट्स मेंटेन कर देना, पर उसने पूरी लाइफ कितनी बताई है सिक्स इयर्स की, हम सिक्स इयर्स ही लिखेंगे। देखिए कितना इजी है, यहाँ से हमारे पास क्या आ जाएगा जी ट्वेंटी फाइव थाउजेंड पर एनम, ठीक है, एनुअल Depreciation आ जाएगी पच्चीस हज़ार मेरे पास, ये Depreciation आ गई। चाहे तो बस आप नेक्स्ट रेट मत फाइंड आउट करना, पच्चीस हज़ार यही वाली हर साल हम, क्योंकि देखिए ओरिजिनल कॉस्ट मेथड में क्या होता है, ओरिजिनल कॉस्ट मेथड ये कहता है फिक्स Installment Method भी बोलते हैं इसे, स्ट्रेट फॉरवर्ड मेथड भी बोलते हैं, और जी इक्वल Installment Method भी बोलते हैं इसको। हर साल हम ट्वेंटी फाइव थाउजेंड ही चार्ज करेंगे Depreciation, जो इस वाले मेथड के अकॉर्डिंग है, ठीक है जी। वैसे इन्हो-, हमने रेट भी फाइंड आउट करके Rate of Depreciation कैसे फाइंड आउट किया जाता है, जो हमने एनुअल Depreciation फाइंड आउट करी है जी, annual Depreciation amount of Depreciation upon total cost of asset two lakh है इंटू, ठीक है, twelve point five percent per annum, per annum की मेरी Depreciation। अब देखिए जी अकाउंट कैसे मेंटेन करेंगे, वेरी सिंपल है, आपने भी बिल्कुल ऐसे ऐसे ही कोशिश करनी है। देखिए वही वाला फॉर्मेट है, तीन प्लस तीन columns, three columns debit side, three columns credit side, ठीक है जी। उसके बाद मशीन काउंट हो गया, data sorry date particulars amount rupees, आपने इसी सीक्वेंस में सब कुछ लिखना। देखिए इसके पहले ईयर, ईयर के पहले रुपीज़ दिखना चाहिए, यहाँ पर ब्लैंक छोड़, छोड़ना है। अगर फिर भी कोई दिक्कत लगती है आपको, आप अपनी बुक में से जो इलस्ट्रेशंस गिवन है वहाँ से परफॉर्मा देख लेना, वहाँ से भी एकदम क्लैरिफिकेशन हो जाएगी। देखिए यहाँ पर अगर आप नहीं भी लिखोगे तो भी कोई फ़र्क नहीं है, पर लिख लोगे तो आपको ना एकदम पता लगेगा कि ये मैंने दस हज़ार किस चीज़ के लिखे हैं, कहीं ये तो नहीं कि एक और मशीन खरीद ली, इससे पता लग जाता है कि इसी के रिगार्डिंग खर्चा है मेरा।
ठीक है, टू बैंक, देखिए first of April to bank account, मेरे, मेरे पास से पैसा गया। जब हम कोई, अ, एलईडी वगैरह परचेज करते हैं तो हमें शॉपकीपर कहता है ना जी चेक काट के दो, हमने चेक काट के दे दिया इसका। फिर उसके बाद जब हमने थोड़ा सा और खर्च करा, फिर, फिर हमने चेक काट के दिया, टू लाख रुपीज़ की मेरे को मशीनरी पड़ी है जी। यहाँ देखिए ये वाली जो हमने पच्चीस हज़ार फाइंड आउट करे ये ऊपर, चाहे तो आप डायरेक्टली ये चीज़ लिख दो, हमने ये दोनों दोनों फाइंड आउट कर लिया, ये तो फिक्स रेट भी फाइंड आउट कर दिया था Depreciation का। अगर आपने ऐसे नहीं इसको निकालना, ये जो टू लाख है इसका टू लाख का twelve point five percent, twelve point five percent अगर हम Depreciation फाइंड आउट करेंगे फिर भी वो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड ही आएगी। ठीक है, ये जो हमने टू टाइम्स ये निकाला रेट ऑफ इसको, इसमें से चाहे आप ये चाहे स्किप कर सकते हो, नहीं निकालना चाहो तो रहने भी दे सकते हो। ठीक है, क्योंकि हमारे पास ट्वेंटी फाइव है, हम डायरेक्टली बस यही लिख देंगे। अब जी आ गया बैलेंस, ये याद रखना ये और ये दोनों अमाउंट्स हमेशा 31 मार्च को ही लिखी जाएंगी, हमेशा दोनों की दोनों। ठीक है, कुछ केसेस ऐसे हैं कि वो सेल आउट कर देते हैं in between of the year. जब सेल करेगा, मान लो अक्टूबर में सेल कर दी तो यहाँ अक्टूबर आ जाएगा, क्योंकि जब सेल करते हैं मशीनरी को, जिस दिन सेल करते हैं तब Depreciation, उसी टाइम Depreciation लगती है, उस केसेस में वही वाला मंथ आएगा, अदरवाइज हमेशा last day of the financial year आएगा। अगर कैलेंडर ईयर है तो इकतीस दिसंबर आएगा, अगर ये अप्रैल टू मार्च, अप्रैल टू मार्च वाला सेशन है तो मार्च आएगा। ठीक है जी, यहाँ आ गया। यही वाले को ये ध्यान रखना 2015 है, ये गलत लिख दिया ना शायद, हाँ ये कुछ गड़बड़ी कर दी बच्चे, यहाँ, अ, अप्रैल 2015 है ना, यहाँ 16 आना था, हाँ ठीक है, ये गड़बड़ी होगी बच्चे यहाँ थोड़ी सी, एक मिनट, यहाँ पर ना ध्यान देखो, ये सोच के देखिए, अ, इकतीस दिसंबर 2015 ख़त्म हो चुका ये ईयर, यहाँ 16 आना था, है ना, सारी जगह थोड़ी सी गड़बड़ी होगी बच्चे यहाँ पर ना, आप चलो ठीक कर लेना, यहाँ से यहाँ 16 आएगा, 16 यहाँ पर 16, यहाँ 17 आना था, 17 17 यहाँ 18 आना था, इसके साथ कर देते हैं, चलो कोई बात नहीं। 16 17 यहाँ 18 आना था, 18 18 यहाँ 19 आना था। ठीक है बच्चे, थोड़ी सी लिखने में मिस्टेक होगी मेरे से, देखिए ध्यान से, ये ऐसे आपने मिलाने हैं। मे-, मेरे से भी तभी एकदम मैं, अ, एस्टिमेट कर, कर किया कि ये क्या गलती, गलती से लिख दिया ना। 2016 इसके साथ मैचअप करना चाहिए, क्योंकि यही वाला तो सेम ईयर है, 1 जनवरी से नया साल स्टार्ट हुआ। यहाँ देखिए ना, 1 जनवरी से इसके अकॉर्डिंग 12 महीने पूरे करने हैं ना अपन, इस वाले पूरे ईयर में 12 मंथ ऐसे पूरे करने होते हैं। 1 अप्रैल से स्टार्ट करके 31 मार्च को बारह, 12 मंथ मेरे कंप्लीट हो गए। ऐसे चलेगा, फिर ऐसे चलेगा, कुछ भी नहीं करना, वेरी इजी। इसी बैलेंस को कैरी ब्राउ डाउन कर लेना, बीडी, फिर Depreciation फिक्स की फिक्स रखनी है, ये बात का ध्यान रखना बस।
ठीक है जी, 31st ऑफ मार्च को। फिर, फिर इसमें से यानी कि 1,75,000 माइनस 25,000 कितना है, 1,50,000। फिर इसको फिर नेक्स्ट कर दिया जी, 2017 में ले गए बैलेंस है ना, यहाँ पर हमने बुक्स क्लोज कर दी, लॉस प्रॉफिट जो भी आया हमने ट्रेड अपने फाइनल, फाइनल अकाउंट्स मेंटेन कर लिए। फाइनल अकाउंट्स किसे कहते हैं, trading and profit and loss account and balance sheet. जो लॉस प्रॉफिट था सब कुछ डेबिट क्रेडिट सब करके हमने फिर अपना नेक्स्ट सेशन फिर स्टार्ट कर दिया। यहाँ पर वही वाला फिर रेपिटेशन है, कुछ भी नहीं है बच्चे इस पूरे क्वेश्चन में, ठीक है जी, यहाँ पर, ठीक है। अब एक चीज़ देखिए, उन्होंने हमें 4 इयर्स कहा था, 4 इयर्स कैसे मानेंगे हम, पूरा 1 ईयर ये, 2 ईयर, 3 ईयर, 4 ईयर, बस ये 4 ईयर। फिफ्थ ईयर मेरे को यहाँ नहीं कुछ भी दिखना चाहिए, सिर्फ यहाँ मेरा बैलेंस कितना आया 1 लाख है ना, इस 1 लाख को आपने नेक्स्ट ईयर में बीडी करके ब्राउट डाउन करके शो, शो करना है सिर्फ, बस। यहाँ कोई भी कुछ ट्रांजैक्शन कुछ भी पुटअप नहीं करनी। यहाँ मेरा क्वेश्चन खत्म हो चुका है यहाँ पर। ये तो है जी मेरा मशीनरी अकाउंट, मशीन अकाउंट, ठीक है। नेक्स्ट हम बनाएंगे इसी का जी एक दूसरा Depreciation अकाउंट। Depreciation अकाउंट एक दो क्वेश्चंस में ये, फिर Depreciation अकाउंट कभी नहीं कहेगा वो बनाने के लिए। अब यहाँ पर वेरी इजी सा है, देखिए सबसे पहले एंट्री हम ये वाली करेंगे। ये एंट्री कहाँ से आई है, आप याद कीजिए मशीन अकाउंट में हमने Depreciation अपने राइट हैंड साइड पुटअप करी थी, हमेशा दूसरे अकाउंट में ऑपोजिट साइड आती है। Depreciation account debit to machine account, ठीक है, Depreciation account debit to machine. Depreciation loss है, ठीक है, लॉस अकाउंट का मतलब नॉमिनल अकाउंट है, नॉमिनल का मतलब all losses and expenses are debit and all the profits and gains are credit. तो Depreciation को हमने डेबिट किया टू मशीन। साथ ही साथ हम क्या करते हैं, इस 25,000 को प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में शिफ्ट कर देते हैं, ठीक है। सो क्योंकि देखिए अगर हम इकट्ठा 1 लाख रुपया लॉस होगा Depreciation के रिगार्डिंग, अगर हम पूरा एक लाख वन लाख किसी एक साल में ही statement of profit and loss में शिफ्ट करते तो हमें एकदम से अचानक काफ़ी ज़्यादा लॉस हो जाता, मतलब मेरा प्रॉफिट डाउन हो जाता बेसिकली उस साल का, जब मैं इसको, अ, डेबिट करता प्रॉफिट एंड लॉस में। So this is the reason कि Depreciation को ग्रेजुअली धीरे धीरे ट्रांसफ़र करना होता है, अ, profit and loss, statement of profit and loss में। ये आपको पता है कि स्टेटमेंट क्यों लिखी है, क्योंकि लिमिटेड कंपनी है, लिमिटेड कंपनी ना होती फिर हम लिखते हैं प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। ये लिमिटेड अकाउंट के हम मशीनरी अकाउंट और Depreciation अकाउंट बना रहे हैं। लिमिटेड कंपनीज में हमेशा अकाउंट नहीं लिखा जाता, उसका परफॉर्मा शेड्यूल 3 के अकॉर्डिंग कैसे बनाया जाता है, जो कि आप सभी स्टूडेंट्स क्लास, अ, प्लस टू में अकाउंट्स में पढ़ोगे, कंपनी अकाउंट्स में, उसका नेम रखा जाता है जी statement of profit and loss. ये basically profit and loss account ही है, बस यहाँ पर इसका नेम ये रख दिया गया, ठीक है जी। 25 सिंपल देखना, कुछ नहीं करना, वही सेम ईयर, ठीक है, एकदम से इसको तो बस कुछ भी नहीं, कुछ नहीं करना, सिर्फ यहाँ पे अकाउंट्स का फ़र्क है। टू मशीन अकाउंट आएगा 25, यहाँ से एंट्री को पुटअप यहाँ कर देना है। ये मेरा साथ के साथ लॉस, मतलब सेम ईयर में लॉस मैंने शिफ्ट कर दिया, ट्रांसफ़र कर दिया, डेबिट कर दिया, ठीक है। यहाँ पर लॉस लिख लेना, इससे एकदम से क्लैरिफिकेशन होती है कि हाँ भी लॉस है। जब भी लॉस आता है हम इस साइड लिखते हैं, ठीक है, जब भी लॉस आता है तो हम डेबिट साइड लिखते हैं, अगर प्रॉफिट होता है तो हम क्रेडिट साइड लिखते हैं, ठीक है जी। ऐसी 2016 यही सेम देखिए, पूरा ईयर डेट मंथ सब कुछ, ठीक है, वही सेम है, फिर शिफ्ट कर दिया हमने इधर। ऐसे 2017 में देखिए, 2017 by statement of profit and loss 25। Last year, last year नहीं कहेंगे, फोर्थ ईयर कहेंगे, क्योंकि लास्ट ईयर उसका छठा ईयर है, ठीक है, 2 साल का भी पेंडिंग था। अगर 2 ईयर्स तक वो और मेंटेन करता वो बिल्कुल ही डेड हो जाती, क्योंकि उसने डी-, सेल कर, सेल कर देनी थी, ठीक है। फिर हम बाय बैंक की एंट्री भी पुटअप करते हैं मशीन अकाउंट में, बस हमने यहाँ तक करके रोक देनी है। जो ये स्टार लिखा हुआ है बच्चे, ये जो स्टार्स लिखे हैं ये इस रीज़न से लिखे हुए हैं, ठीक है। While preparing the accounts of companies, कि जब आप कंपनीज अकाउंट्स मेंटेन करते हो तो वहाँ पर प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट की जगह पर statement of profit and loss लिखा जाता है। ये स्टार का मतलब ये है। तो इसी के साथ ही जी आपका ये क्वेश्चन नंबर फर्स्ट कंप्लीट हुआ। आपने अब इलस्ट्रेशन फर्स्ट और साथ ही साथ प्रैक्टिकल कर लेना है फर्स्ट वाला इस-, इसका Depreciation चैप्टर का। Thank you students.